ग्राम पच्जाज समिती सदश के वाट नमबर 35 से निर्दलिय जैसिंग रावत ने नाम लिया वापस बीजेपी का सदश से होने और टिकेट नहीं मिलने से नारा जोकर भरा था निर्दलिय नामंकर तनिश्क ज्वेलर्स अजमेर पहले से भी बहतर सेफटी के गोल्ड स्टांडर्स के साथ तयार हैं आपके आगमन के लिए संदर आभुशन और बहतरीन कलेक्शन के लिए आज ही अपॉइन्मेंट बुक करें विजट तनिश्क ज्वेलर्स इंडिया मोटर सरकल अजमेर इस बीच वाड नमबर 35 से भाजपा के नाराज प्रत्याशी जैसिंग रावत ने निर्दलिय नामंकन दाखिल किया था जिन्होंने आज पार्टी में अपनी आस्ता व्यक्त करते हुए अपना नामंकन वापस ले लिया जैसिंग रावत ने पताए कि उनका नाम लिस्ट में था लेकिन किसी कारणवश उन्हें टिकेट नहीं मिला जिसके चलते उन्होंने आवेश में आकर निर्दलिय नामंकन दाखिल कर दिया था लेकिन पार्टी की रिति नीती में पूरी तरह सास्ता और विश्वाश व्यक्त करते हैं इसलिए अपना नामंकन वापस ले रहे हैं इसमें किसी का भी कोई दवाब नहीं है मैं जेसिंग राओ अजमेर ग्रामिंट 35-35 नंबर वाड से आवेदन किया था मैंने मैं वीजेपी का कटर कारी करता हूँ सुरू से बचपन से वीजेपी की विचारदार है मैंने टिकेट की मांग की थी मुझे टिकेट भी मिल गया था मैं करीब करीब टिकेट फाइनल ता लिस्ट में नाव था लेकिन कोई कारण वस में टिकेट कट गया तो मैंने निर्दिल्या के रूप में नामांकन किया था 32 नंबर वाड से लेकिन मैं पार्टी के परती गनिष्ट ता रखता हूँ पार्टी की विचारदार है इसलिए म मैं निर्दली चुनावन नहीं लड़ूंगा और मैं पार्टी का ही कारी करता हूं पार्टी के साथ ही रहूंगा तन मंदन से और हमारे 35 नंबर वाड से ज्याधा से ज्याधा वोटों से वीजेपी के केंडिडेट को ही जीता के वेचेंगे मैंने मेरा आवेदन वापेस ले झाला देटियत झाल one ओड़ ओ शोड़ड़ देटे जंए जिता के ही जीजे एफ ये जेगा तक ही जीजेज़ दियोग झाला उन उतक ज झाल झाल